दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं कि अगर आपको Adsense Approval नहीं मिल रहा है तो यहां पे जो है आपको Ads Network के बारे में बताने वाला हूं, जो कि इंस्टेंट आपको अप्रूवल दे देगा। ठीक है दोस्त, और यहाँ पे आप अपने Website को ऐड कर सकते हो, यहाँ से आप अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा कि इसमें जो है ज्वाइन कैसे करना है, लॉगिन कैसे करना है, ठीक है, और आपको अपने Website को ऐड कैसे करना है। दोस्तों ये जो है Instant Approval दे देगा, तो देखते रहना इस वीडियो को अंत तक। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना इस वीडियो को Like. तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो इसी Ads Network के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों को Adsense Approval नहीं मिल रहा है तो इसका ऐड लगा के आप लोग जो है अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। लेकिन दोस्त यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों को Adsense Approval नहीं मिल रहा है या आपके Website पे ट्रैफिक नहीं आ रहा है तो दोस्तों स्क्रीन पे जो है मेरा WhatsApp कांटेक्ट है, ठीक है, इस पे आप लोग जो है कांटेक्ट करके एक बार जो है अपने Website का लिंक देके अपने Website को जो है चेक करा लेना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मैं चेक करूंगा उसके अंदर मैं कुछ कमी देखूंगा तो आप लोगों को बताऊंगा तो वो सही हो जाएगा। तो इसके लिए आप जो है WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हो, स्क्रीन पे मेरा WhatsApp नंबर है। बाकी चलिए दोस्त यहाँ पे अब आप लोगों को बता दूं कि देखो Ads Network चाहे कोई सा भी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है। Website पे मेन चीज होता क्या है कि ट्रैफिक आना। ट्रैफिक अगर आपके Website पे आएगा तो अर्निंग आप किसी भी Ads Network से कर लोगे। जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि गूगल एडसेंस के पीछे बहुत सारे लोग पड़े हुए हैं और गूगल एडसेंस का जो है अप्रूवल नहीं मिल रहा है, तो बहुत सारे लोग जो है छः छः महीने, एक एक साल, दो दो साल जो है उसके पीछे जो है गवा देते हैं। इससे अच्छा कि कोई भी Ads Network को चुनो और उसका जो है ऐड लगाओ और शुरुआत से अर्निंग करो। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये Ads Network है, ये बहुत ही अच्छा है और इससे आप बहुत अच्छा अर्निंग कर लोगे। तो देखते रहना इस वीडियो को अंत तक, इसमें जो है आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है कि नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और इसका लिंक मिलेगा, उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट इस पेज पे आप आ जाओगे। इस पेज पे आने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे ऊपर में देख सकते हो, ठीक है, इसके बारे में पहले कुछ डिटेल आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। तो इसके पास जो है तीन प्रकार का ही ऐड है दोस्तों अभी, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, पुश है, पपंडर है, इन पेज पुश है, ठीक है, यही ऐड है। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो जो भी है कुछ आप आके खुद भी पढ़ लेना, ठीक है, यहाँ पे, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को जानकारी मिल जाएगा। बाकी मैं यहाँ पे आप लोगों को बता ही दिया हूँ कि यहाँ पे जो है आप लोगों को तीन ऐड मिलेगा और आप अपने Website को ऐड कर सकते हो और पैसे कमा सकते हो। तो यहाँ पे क्या है दोस्त, यहाँ पे देखो ऐड फॉर्मेट है, इस पे क्लिक करके आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे एक एडवर्टाइजिंग का ऑप्शन है दोस्तों, एडवर्टाइजिंग पे आप लोगों को नहीं क्लिक करना है, ठीक है। एडवर्टाइजिंग उसके लिए है जो लोग अपने Website को यहाँ प्रमोट करना चाहते हैं, अपने Website पे ट्रैफिक लेके आना चाहते हैं पैसे देके, ठीक है। तो ये जो है पैड है एडवर्टाइजर। तो हम लोगों को करना क्या है कि अपने Website पे ऐड दिखाना है और अपने लोगों को पैसे कमाना है। इसके लिए हमें पब्लिशर पे क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं पब्लिशर पे क्लिक कर देता हूँ।
पब्लिशर पर क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो है मोनिटाइज वेब ट्रैफिक, ठीक है, लिखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो आप, ठीक है। और एक चीज अच्छी बात ये भी है कि आप जो है यहाँ पे कहीं से भी ट्रैफिक लेके आ रहे हो, ठीक है, जैसे कि Facebook, Twitter, Telegram, WhatsApp, कहीं से भी, तो आपका ये अकाउंट जो है डिसेबल नहीं होगा और सभी ट्रैफिक पे अर्निंग होगी। जैसे कि गूगल एडसेंस क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है ऑर्गेनिक ट्रैफिक मांगता है, तभी Adsense Approval मिलता है, तभी ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग भी होती है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि कहीं से भी ट्रैफिक आए इससे कोई दिक्कत नहीं है, Facebook, Twitter, Pinterest, Telegram कहीं से भी आए आपकी अर्निंग होगी, ठीक है। और आपका जो है ये अकाउंट डिसेबल भी नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पे करना क्या है, आप यहाँ पे जैसे कि दिख जाता है नीचे की ओर आप आओगे तो यहाँ पे जो है are you ready to make a profit with us right now, ठीक है, यहाँ कंटिन्यू पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। चलिए मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। सकते हो कि इंडिविजुअल पे आप लोगों को क्लिक करना है, कंपनी पे बिल्कुल मत क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और कंट्री और सिटी एड्रेस और phone number, email, password, strong password देना है, जो कि सभी टेक्स्ट को मिला के। उसके बाद जो यहाँ Telegram, स्काइप दोनों दे सकते हो। तो चलिए यहाँ पे जो है सबसे पहले डिटेल दे देते हैं, उसके बाद रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, क्योंकि ये जो है प्राइवेसी है दोस्तों, यहाँ पे जो भी कुछ है डिटेल मैं उसे नहीं दिखा सकता हूँ, ठीक है। बाकी जो है यहाँ पे क्या है कि आप जो है अपना दे देना, ठीक है। एड्रेस है सिंपल है, आप जो है अपना आधार कार्ड उठाना और आधार कार्ड में जो भी चीज़ लिखा होगा वो यहाँ पे लास्ट नेम, फर्स्ट नेम जो भी है दे देना, कंट्री, सिटी। देखो कंट्री वो होता है जो कि आप इंडिया से हो तो इंडिया लिख दो, सिटी जो आप कहाँ पे हो, ठीक है, आप जो है जहाँ का हो वहाँ पे लिख देना, इतना समझदार होंगे आप, ठीक है। बाकी यहाँ Telegram का जो है यूजर आईडी दे देना, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो भी है डिटेल में दे देता हूँ। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे जो है आपके जीमेल पे एक नोटिफिकेशन जाएगा, तो जीमेल सबसे पहले कर लेते हैं ओपन। तो जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे Adoperator के तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है। चलिए इस पे डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद आप लोगों को करना क्या है कि यहाँ पे जो है एक्टिव अकाउंट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ जो है आप इस लिंक को भी यूज कर सकते हो, लेकिन चलिए यहाँ एक्टिव अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं। एक्टिव अकाउंट पे क्लिक करने के बाद ईमेल वेरिफिकेशन यहाँ पे सक्सेस। अब यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड आपको देना है, जो भी ईमेल पासवर्ड आपने बनाया था। तो यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे जो है दोस्तों जो ईमेल आपने दिया था, जो पासवर्ड दिया था, उसको यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है कि Add कर देना है। उसके बाद जो यहाँ पे एक्सेप्ट पे दोनों पे क्लिक कर देना है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना है।
यहाँ क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है आपके सामने में देख सकते हो कि अकाउंट बैलेंस आपका पाँच डॉलर जो है ऐसी ही मिल चुका है, ठीक है। अकाउंट बैलेंस आपको पाँच रुपया ऐसी ही मिल चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे रिपोर्ट है, पेमेंट है, अकाउंट है, जो भी कुछ है इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर साइट को ऐड कर देते हैं। तो चलिए यहाँ ऐड साइट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो है डोमेन सोर्स, यहाँ पे आप लोगों को डोमेन देना है, ठीक है। चलिए मेरे पास एक डोमेन है, वैसे तो इस वेबसाइट पे पहले से Adsense Approval मिला हुआ है मेरे इस वेबसाइट पे, लेकिन आप लोगों को करना क्या है कि नहीं मिला होगा तो आप लोग जो है अपना ऐड कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे करता क्या हूँ कि यहाँ पे जो है पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद जो है इधर आगे जो भी कुछ है, ठीक है, एच टी पी एस जो भी कुछ है वो सब हटा देंगे। उसके बाद ऐड सोर्स पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि साइट जो है ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे क्या है देख सकते हो ये साइट। अब यहाँ ऐड जोन, ऐड जो है अपने वेबसाइट पे लगाएंगे। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। तो ऐड जोन पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे दो प्रकार का जो है ऑप्शन आता है। तो यहाँ जो है स्मार्ट लिंक, स्मार्ट टैग। तो यहाँ जो है स्मार्ट टैग पे क्लिक करेंगे, उसके बाद जो है यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। बाकी यहाँ पे जो है स्मार्ट लिंक जो होता है डायरेक्ट लिंक सब होता है, ठीक है। तो उस चीज़ को आप अपना यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे स्मार्ट टैग को यूज करूंगा और नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। और यहाँ पे जो है आप जो है अपने ऐड का जो है नाम दे सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, अपने वेबसाइट का भी नाम लिख सकते हो और यहाँ पे या चाहे तो ऐड भी लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद जो यहाँ क्रिएट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त इस कोड को करना क्या है कि हेड के नीचे डालना है, ठीक है, हेड के यहाँ पे डालना है, ठीक। तो चलिए मैं हेड पे चलता हूँ और वेबसाइट को पहले ओपन करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं अपने वेबसाइट को ओपन कर लिया। अगर आपके पास WordPress Website है तो आप लोग जो है डब्ल्यू पी कोड जो होता है उसको आप लोगों को डाउनलोड करना है। यहाँ पे जो है जैसे कि W P header and footer, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इसके अंदर में हम जो है क्या करेंगे कि पेस्ट कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे तो गूगल एडसेंस का अप्रूवल पहले ही से मिला हुआ है वैसे, लेकिन यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। पेस्ट करने के बाद करते क्या है कि इसको जो है सेव कर देते हैं, नीचे जो है सेव करेंगे। बाकी मैं ब्लॉगर के बारे में भी बता देता हूं आप लोगों को। जैसे कि ब्लॉगर पे आप लोगों का वेबसाइट होगा तो आप लोग करना क्या कि यहाँ जो है थीम पे क्लिक करना, ठीक है। थीम पे क्लिक करने के बाद होगा क्या कि यहाँ पे जो है ये ऑप्शन आएगा एरो का, यहाँ पे क्लिक करना, एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करना।
और उसके बाद जो है यहाँ पे होगा क्या कि यहाँ पे एच टी एम एल ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो चार नंबर पे ही क्या है कि हेड है, बस एंटर दबाना है और यहीं पे पेस्ट कर देना है और सेव कर देना है दोस्त, सेव हो जाएगा, ठीक है। तो ये ब्लॉगर के लिए ऐसे कर सकते हो, बस यहाँ पे सेव करके छोड़ देना है, बाकी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है करेंगे क्या, जैसे कि हमने पेस्ट तो कर दिया, ठीक है, इस वेबसाइट के अंदर में क्या किया हमने कि पेस्ट कर दिया, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है, और सेव भी कर दिया। अब मुझे करना क्या है, जैसे कि यहाँ पे इस ऑप्शन पे आना है और यहाँ डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे होता क्या है कि दोस्त इस तरीके से आ जाता है ऑप्शन, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एक बार जो है वेबसाइट को देख लेते हैं ओपन करके कि वेबसाइट पे जो है ऐड चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे जो है करेंगे क्या कि यहाँ पे जो है रिफ्रेश करेंगे और रिफ्रेश करने के बाद जो है होता क्या है कि यहाँ पे देख लेते हैं, क्योंकि अभी वैसे भी ऐड लगाया ही है तो प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, ठीक है। तो देखो दोस्त ऐड जो है चलना शुरू हो चुका है, ठीक है, ऐड जो है चलना शुरू हो चुका है, ऐड है जो कि यहाँ पे आप लोग जानते हो। तो यहाँ पे क्या है, जैसे कि pop under ad, push notification, सब कुछ इसके अंदर में पहले ही से ऐड रहता है। जैसे कि पॉप अंडर उस चीज को बोला जाता है कि वेबसाइट के अंदर में कहीं पे भी क्लिक करोगे, ठीक है, कहीं पे भी क्लिक करोगे तो होगा क्या कि दूसरे वेबसाइट पे जो है वो रीडायरेक्ट हो जाता है, ठीक है, तो उसे जो है पॉप अंडर ऐड बोला जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद जो है एक हुआ क्या कि ये जो है रीडायरेक्ट कर दिया, इस लिंक पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो एक तो ये ऐड होता है। बाकी चलिए ये जो है रिफ्रेश हो रहा है और रिफ्रेश होने के बाद होगा क्या कि यहाँ पे जो है ऐड एक दो जो है शो होना चालू हो चुका है, वैसे पॉप अंडर ऐड दिखना चालू हो चुका है। बाकी जो है क्या है दोस्त कि यहाँ पे आप लोगों को सब के सब ऐड दिखेगा, ठीक है, सभी के सभी ऐड दिखेगा आप लोगों को। बस इसे रिफ्रेश होने देना सही से, बाकी और कुछ नहीं है। तो दोस्त यहाँ पे देखो, अगर मैं रुका रहूंगा तो वीडियो ये हो जाएगी लंबी। ये चीज देखो फ्री है, बिल्कुल फ्री है। आप लोगों को जैसे मैं बताऊं वैसे जो है आप लोग करना क्या कि ऐड लगा देना, ठीक है। ऐड, ऐड लगाने के बाद जो ऐड लगाने के बाद आप लोग जो है छोड़ देना, ठीक है। बाकी यहाँ पे कितना अर्निंग हुआ क्या हुआ यहाँ से आप लोग पता कर सकते हो, ठीक है। यहाँ गेट कोड पे क्लिक करके फिर से जो है इसे जो है पेस्ट कर सकते हो, ठीक। तो चलिए यहाँ पे अब आप लोगों को क्या आप लोगों को बताना है, ठीक है। यहाँ पे एक और जो है कोड मिला था, जैसे कि दोबारा जो है यहाँ पे एड जोन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैक्सिमम देख सकते हो पर साइड एक ही, ठीक है। तो यहाँ पे जो है स्मार्ट लिंक पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इसका भी नाम जो है कुछ भी दे देते हैं, एड्स इसका नाम दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करेंगे और क्रिएट पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे होगा क्या कि ये जो है डायरेक्ट लिंक है, इसको जो इसे जो है आप किसी बैनर में लगा के चेक कर सकते हो। जैसे कि कुछ भी मूवी डाउनलोडिंग से रिलेटेड अगर बैनर बनाए हो तो वहाँ पे यही लिंक दे देना। वैसे ये जो है फेक लिंक होता है, इस पर कोई क्लिक करेगा तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये डायरेक्ट लिंक है, ठीक है। इस पर कोई भी क्लिक करेगा तो होगा क्या कि ऐड पे जो है रीडायरेक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ, देखो यहाँ पे जो है ऐड ये ओपन हुआ, इसी प्रकार से जो है ओपन होता रहता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा एक ही प्रकार से ओपन होगा, यहाँ पे जितना यहाँ पे जितना बार भी लोग जो है क्लिक करेंगे उतना बार जो है ऐड जो है चेंज होके मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे तो इसे जो है डायरेक्ट बोला जाता है। अब यहाँ पे जो है कोई भी लोग जो है I am not robot पे क्लिक करेगा उसके बाद ही जो है कुछ चेक होगा, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पे बस सिंपल है, इसी प्रकार से जो है काम किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं अभी अपने वेबसाइट पे मैंने क्लिक किया था, क्लिक करने के बाद ये जो है पॉप अंडर ऐड है, ये पॉप अंडर ऐड पे क्लिक हो गया। I am not robot पे क्लिक करूंगा तो रीडायरेक्टिंग हो रहा है, ठीक है, ऐड पे रीडायरेक्ट हो रहा है। तो टेस्ट पास रीडायरेक्ट स्टार्ट, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ये ऐड जो है चालू हो चुका है, ठीक है। तो इसका ऐड जो है इसी प्रकार से चलता है दोस्तों, ठीक है। बाकी और कोई बात है नहीं, देख सकते हो ये सब जो है ऐड है, ठीक है। तो ऐड जो है रन हो चुका है, ऐड जो है रन हो चुका है, ठीक है। तो उसके लिए आप टेंशन नहीं लेना। वैसे इस वेबसाइट पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला ही हुआ है, ठीक है। अब चलिए दोस्त यहाँ पे जैसे कि आपने देख लिया, बाकी यहाँ पे पुश नोटिफिकेशन भी शो होगा और भी जो है एक दो ऐड वो भी शो होगा, लेकिन इसके अंदर में बात कर लेते हैं आप कुछ और। जैसे यहाँ पे डन कर देते हैं, डन करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे आ जाता है रिपोर्ट, ठीक है। तो रिपोर्ट में आप लोग देख सकते हो आपकी अर्निंग कितना हुआ, क्लिक कितना हुआ, क्या हुआ, ठीक है, वो सब चीज़। अब इधर आ जाता है अकाउंट का ऑप्शन पे क्लिक करके आप कुछ भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो पेमेंट में आप जो है यहाँ पे देख सकते हो ये जो है कैपिटल, ठीक है, कैपिटल लिस्ट, ठीक है, इस प्रकार से है, वेब मनी है, बायोमैक्स है, पेपल है, पायोनीर है, यूएसडीटी है, स्क्रील है, निटेलर है, और भी बैंक ट्रांसफर भी है, ठीक है। और यहाँ पे मिनिमम विड्रॉ जो है आप बीस डॉलर पे ही ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हो आप लोग। बाकी जो भी चीज़ ऐड करना होगा यहाँ पे क्लिक करना, बैंक उंक जो भी कुछ ऐड करना होगा, ठीक है, तो आप जो है अपना ऐड कर लेना। यहाँ पर पेपल है, पेपल ईमेल जो है आप लोग पेपल ईमेल जो है आप लोग दे देना। और यहाँ पे क्या है कि अमाउंट कितना पे सेट करना चाहते हो तो आप जो है यहाँ पे देख सकते हो अवेलेबल यहाँ पे फाइव डॉलर लिख के आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग जो है बीस डॉलर, पच्चीस डॉलर, पाँच डॉलर सेलेक्ट कर सकते हो, पाँच डॉलर से कम नहीं ले सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे साइड का ऑप्शन आ जाता है, इस पे क्लिक करके यहाँ पे साइड अपना देख सकते हो, दो ऐड उस पे लगा हूँ। और भी अगर जैसे कि वेबसाइट ऐड करना होगा सिंपल है, यहाँ ऐड साइड पे क्लिक करना है, अपना डोमेन नेम देना है और ऐड कर देना है ऐड जोन पे।
तो चलिए दोस्त, यहाँ पे जो भी बात थी मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। अगर आप लोगों को जो है जैसे कि गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा होगा तो आप लोगों को करना क्या है दोस्त कि नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, Full Course को देख लेना है, उससे आप लोगों का वेबसाइट जो है सही हो जाएगा और आप लोगों के वेबसाइट पे ट्रैफिक भी आएगा, Adsense Approval भी मिलेगा। बाकी स्क्रीन पे जो है मेरा WhatsApp कांटेक्ट है, तो इस पे जो है कांटेक्ट करके आप मुझे बता सकते हो कि ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्त, यही जानकारी आप लोगों को देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है Like. अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका जानकारी आप लोगों को मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।